26 नवंबर को हिंगोली के रामलीला मैदान पर ओबीसी महासंघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष बबनराव तायवाड़े द्वारा किए गए वादग्रस्त वक्तव्य के बाद अब मराठा समुदाय की ओर से हिंगोली सिटी पुलिस में और से शिकायत दर्ज किया गया है। इसी संदर्भ में बबनराव तायवाड़े से खास बातचीत की है हमारे संवाददाता क्षितिजा देशमुख ने। आइए डालते एक नजर।
ओबीसी की जो महासभा अभी हाल ही में हुई थी, वहाँ पर जो आपने वक्तव्य किया था, उस दौरान जो है अपशब्दों का प्रयोग होने का जो है आप पे इल्ज़ाम लगाया जा रहा है और उसके तहत ही कार्रवाई की मांग की जा रही है और आप पे जो है उसके तहत गुना भी दर्ज हुआ है। तो ये पूरा मामला क्या है और किस बात को लेकर ये जो कार्रवाई की मांग हो रही है और गुना दर्ज हुआ है और कहाँ ये गुना दर्ज हुआ है, क्या बताओगे?
नहीं, मुझे आज सुबह ही पता चला कि किसी व्यक्ति ने हिंगोली में मेरे <clears throat> अगेंस्ट में पुलिस में तकरार दी है। अभी गुना दाखिल हुआ कि नहीं मुझे मालूम नहीं है, लेकिन हिंगोली में मैंने जो भी वक्तव्य किया था उसके विरोध में उन्होंने वहाँ पर तकरार की है। अब वो तकरार की दखल हुई या नहीं मुझे मालूम नहीं, लेकिन मैं आपके माध्यम से एक कहना चाहता हूँ कि वहाँ मैंने जो भी वक्तव्य किया था उसका संदर्भ क्या था, ये पहले तकरारकर्ताओं ने समझ लेना चाहिए कि मेरे वक्तव्य के पहले सम्माननीय जरांगे पाटिल साहब ने जो वक्तव्य किया था कि जिन लोगों की लायकी नहीं है उन लोगों के हाथ के नीचे हम लोगों को काम करना पड़ता है, ये जो वक्तव्य है ये उनका समाज छोड़कर जो बचा हुआ समाज है ओबीसी, एससी और एसटी, ये तीनों वर्ग के लिए लागू था और उसी कारण तीनों वर्ग के लोगों में ओबीसी, एससी और एसटी एक जो भावना भड़क गई थी कि हमारे संदर्भ में ये कैसे ऐसा वक्तव्य कर सकते हैं और हमारा अपमान कर सकते हैं, उस तीन दिन के पीरियड में मुझे जो एक मानसिक संताप हुआ, तकलीफ हुई और उसी मानसिकता के तहत मेरे मुंह से वहाँ हिंगोली में ऐसे कुछ शब्द निकल गए थे। और उसके बाद दूसरे ही दिन जरांगे पाटिल साहब ने अपने जो वक्तव्य थे वो पीछे लिए और उन्होंने जब अपना वक्तव्य पीछे लिया तो मैंने भी तुरंत अपना वक्तव्य पीछे लिया और वहीं पे ये मामला ख़त्म हो गया था। लेकिन उसके बावजूद उनके कुछ समर्थक को की भावनाएं अभी भी संतप्त होगी। हमारा संघर्ष खत्म होने के बाद उनके मन की भावनाएं अभी भी उसी तरह से होगी और उन्होंने अगर ये गुनाह मेरे पीछे, मेरे अगेंस्ट में दाखिल करने की कोशिश की है और उसमें वो अगर सफल होते हैं तो मुझे कोई आपत्ति नहीं। पुलिस जो भी एक्शन लेगी वो सहन करने के लिए मैं तैयार हूँ, चाहे मुझे जेल में जाना पड़े, फांसी लटकाना पड़े, तो भी मुझे उसके ऊपर कोई आपत्ति नहीं है। लेकिन जो भी तकरार करता है, उनसे मेरी एक अपील है कि ये जो गुनाह उन्होंने दाखिल किया या दाखिल करने की कोशिश की, उन्होंने ये समझ लेना चाहिए कि ये शुरुआत किसने की थी। शुरुआत उनकी ओर से हुई थी और उसको उत्तर हमने दिया था, और जब उनके तरफ से उनके शब्द वापस लिए गए तो मैंने भी अपने शब्द वापस लिए हैं। अगर इस तरह का मसला ये लोग अगर सिलसिला अपन जिसको बोलेंगे ये अगर चालू रखना चाहते हैं तो उसी तरह से हमारी ओर से भी ये फिर सिलसिला चालू होगा और फिर जैसा उनके समर्थक मेरे अगेंस्ट में गुना दाखिल करने की कोशिश करते हैं तो भविष्य में अगर मेरे समर्थकों की ओर से इस तरह के गुना दाखिल करने की कोशिश की गई, जैसा कि मैंने शुरुआत में कहा कि ओबीसी, एससी और एसटी तीनों कैटेगरी का अपमान उन्होंने किया था और हमारे जो भाई बहन हैं एससी और एसटी कैटेगरी की, उनको आज तक मैंने बहुत रोकने की कोशिश की, लेकिन उनकी तरफ से अगर इस तरह की कोई एक्शन होती है और हमारे ओबीसी, एससी, एसटी मेरे समर्थक फिर उनके अगेंस्ट में कुछ कार्रवाई करते हैं या कुछ कंप्लेंट करते हैं तो उसका दोषी मैं नहीं रहूँगा और फिर मुझे मेरे ऊपर आरोप लगाने की उन्होंने कोशिश नहीं करना चाहिए। उनके समर्थक कर रहे हैं, इसलिए हो सकता है भविष्य में हमारे भी, भी समर्थक उस तरह की कोशिश करेंगे। और इसलिए मैं फिर से आपके माध्यम से उन लोगों को कहता हूँ कि ताली एक हाथ से नहीं बजती, ताली दोनों हाथ से बजती है। उधर से शुरुआत हुई इसलिए इधर से रिएक्ट हुए। अभी भी आप उधर से अगर एक्शन लेंगे तो हमको रिएक्ट होना पड़ेगा और ये अगर रोकना है तो दोनों साइड के समर्थकों ने आप अपने जगह शांति से अपना आंदोलन करना चाहिए और अपने संवैधानिक अधिकारों का रक्षण करना चाहिए।
जो मराठा नेता है मनोज जरांगे पाटिल, जिस तरह से अभी हम देख रहे हैं कि दोनों तरफ से जो है माफ़ीनामा जो है किया गया है, लेकिन जो समर्थक होते हैं वो उनकी ओर से जिस तरह से अभी ये शिकायत दर्ज करने की बात सामने आ रही है, तो इससे ऐसा कुछ लगता है कि इसमें कुछ राजनीतिक संगठन या किसी और शक्ति का भी इसमें समावेश है या कोई और ये करवा रहा है?
नहीं, वो तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन जो भी ये कर रहे हैं उन्होंने ये सोचना चाहिए।
उसके पीछे किसका हाथ है, किसके वो समर्थक है, मुझे नहीं मालूम, लेकिन आपके माध्यम से मैं उन लोगों को यही कहूँगा कि दो समाज में संघर्ष हो, इस तरह की एक्शन उनके तरफ से नहीं होना चाहिए। उनके तरफ से अगर एक्शन हुई तो हमें रिएक्ट होना पड़ेगा, फिर हमारे समर्थक अगर रिएक्ट हो गए तो वही चालू होगा, होगा जो नहीं होना चाहिए। जब उन्होंने अपने शब्द पीछे लिए, मैंने अपने शब्द पीछे लिए, दोनों का मामला वहीं ख़त्म हो गया। जब वो ख़त्म हो गया तो समर्थकों ने अप अपने जगह चुप रहना चाहिए। वो नहीं रहे तो अभी भी देखिए, इस वक्त भी अभी एक्शन उनके तरफ से हो रही है, फिर रिएक्शन हमारी तरफ से होगी और दोषी अगर हमें ठहराएंगे तो ऐसा होगा नहीं। जो पहले एक्शन लेता है वो हमेशा दोषी होता है।
तो जिस तरह से हमने देखा कि मराठा आरक्षण के मुद्दे को लेकर हम देख रहे हैं कि दिन ब दिन जो है राजनीति गर्माते जा रही है और आज भी ऐसा हुआ है कि आ, जो राष्ट्रीय ओबीसी महासंघ के अध्यक्ष है बबनराव तायवाड़े, इन पे भी आ, इनके खिलाफ जो है शिकायत दर्ज की जा रही है हिंगोली में पुलिस स्टेशन में। और ये सब मामला देखते हुए मतलब ऐसा कहा जा सकता है कि कहीं ना कहीं माफ़ीनामा होने के बावजूद भी माफ़ी जो है दोनों नेताओं की ओर से आ, मांगी जाने के बाद भी समर्थकों का रोष भी यहाँ दिखाई दे रहा है। तो आ, जिस तरह से अभी तायवाड़े सर ने बोला कि आ, दो समाज जो है आमने सामने नहीं आना चाहिए, हाँ, मनमुटाव जो रहता है वो मनमुटाव रहता है, लेकिन आ, इसमें इससे जो है समाज में दो समाज आ, में संघर्ष नहीं हो, की स्थिति नहीं उत्पन्न होनी चाहिए, ऐसा भी इन्होंने संदेश दिया है। कैमरा पर्सन अजीत कुंवर के साथ मैं क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.